हम गूगल का StreetView यूज़ करते हुए किसी भी जगह का इस किस्म का 360 डिग्री पर्सपेक्टिव बनाना सीखते हैं। इसके लिए हम CoSpace नाम की एक ऐप यूज़ करेंगे और CoSpace ऐप में आपको नॉट ओनली इस तरीके से आप रोटेट करके ये 360 डिग्री पर्सपेक्टिव देख सकते हो, आपके पास ऑप्शन है कि अगर आपके पास Oculus या Google Cardboard जैसा कोई VR व्यूअर है तो आप उसमें इसको प्रॉपरली 360 डिग्री की तरीके से देख सकते हो, या आप अपने फ़ोन पर ही ये टर्न ऑन जायरो करके इसको ऐसे कर सकते हो कि जैसे आप अपना फ़ोन घुमाओगे वैसे आपको ये प्रॉपर 360 डिग्री व्यू इसका दिखाई देगा। अगर आपके पास कोई वर्चुअल रियलिटी व्यूअर है, जैसे मैं यहाँ Oculus Go यूज़ कर रहा हूँ, तो उसमें ये जो इमेज है ये प्रॉपर 360 दिखाई देगी। Oculus की स्क्रीन रिकॉर्डिंग बहुत अच्छी नहीं होती है तो इसमें ये बहुत अजीब सा नज़र आ रहा है, बट एक्चुअली ये प्रॉपर इमर्सिव 360 है। अगर आप इसको Oculus, Google Cardboard या किसी और VR व्यूअर में देखोगे तो ये बनाना सीखते हैं। मैं CoSpaces.io website पर हूँ और यहाँ पर आप फ्री रजिस्टर कर सकते हो। इनके पास पेड और फ्री दोनों अकाउंट्स हैं, तो मैं अभी फ्री अकाउंट यूज़ कर रहा हूँ। और लॉगिन जब आप कर लोगे तो आपके पास ये व्यू होगा। ये गैलरी है जहाँ पे और लोगों के प्रोजेक्ट्स आपको दिख रहे हैं, और यहाँ पे जाके मैं कह रहा हूँ CoSpaces, और यहाँ CoSpaces पे मैं एक नया CoSpace क्रिएट कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर अपना laptop यूज़ कर रहा हूँ, पर ये ऐप जो है ये आपको Android और iOS दोनों डिवाइसेस पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर हम बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, three D environment, three sixty image, merge cube, quiz, store. हम अभी ये 360 डिग्री इमेज बना रहे हैं और इसके लिए मैं एक एम्प्टी सीन क्रिएट कर रहा हूँ। हम चाहते हैं कि इस एम्प्टी सीन में Google Maps से StreetView लाना चाहते हैं, तो मैं Google Maps में जा रहा हूँ और यहाँ पर मैं फॉर एग्जांपल ताजमहल के लिए सर्च कर रहा हूँ। हमारे को ये ताजमहल की लोकेशन मिल रही है और यहाँ पर फिर हम इसका StreetView चाहते हैं, तो मैं ये बॉटम राइट में StreetView की आइकॉन को क्लिक कर रहा हूँ और ये सब जहाँ पर ये ब्लू लाइंस आ गई हैं यहाँ सब StreetView अवेलेबल है। ताजमहल जो है ये ऊपर की तरफ है, तो मैं कहीं यहाँ अपनी एक पिन ड्रॉप करना चाहता हूँ ताकि थोड़ा सा हमारे को दूर से व्यू मिले ताजमहल का। तो इसके लिए मैं इस आइकॉन को ड्रैग कर रहा हूँ और अप्रॉक्सीमेटली इसको यहाँ डाल रहा हूँ। तो यहाँ से हमारे को ताजमहल का इस किस्म का व्यू मिलता है। अगर आपको ये व्यू अच्छा नहीं लग रहा है तो इसको आप कैंसिल करके और कहीं पर जो इस आइकॉन को कहीं और हम ड्रॉप कर सकते हैं, तो मे बी लेट्स से हम यहाँ ड्रॉप करके देख लेते हैं।
तो यहाँ से हमारे को ताजमहल का ये व्यू मिल रहा है और ये जो 360 इमेज है ये एक्चुअली ऑलरेडी यहाँ पर है और इसी इमेज को हम को स्पेस में लाना चाहते हैं। पर इस इमेज को को स्पेस में लाने के लिए एक बार जब आप, आप अपना व्यू ठीक से सिलेक्ट कर लोगे, आपको एक और फ्री सॉफ्टवेयर डाउनलोड करनी है। उसका नाम है StreetView Download 360। StreetView Download 360 आपको अलग-अलग ऑपरेटिंग सिस्टम्स के लिए मिल जाएगी, बेस्ड ऑन आपके पास कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है। आप इसको इंस्टॉल कर लो और इंस्टॉल करके ये सॉफ्टवेयर लॉन्च करो। ये हमारा अब सॉफ्टवेयर का इंटरफेस है और यहाँ पर हम ये जो पैनोरामा आईडी और यूआरएल है, यहाँ पर हम जो हमारा Google Maps में जो भी पर्सपेक्टिव हमने सिलेक्ट किया है उसका हम ये पूरा का पूरा जो यूआरएल है ये हम कॉपी कर रहे हैं और इसको फिर हम इस पैनोरामा आईडी यूआरएल में यहाँ पेस्ट कर रहे हैं और हम यहाँ डिफ़ाइन कर रहे हैं कि हम इसको कहाँ सेव करना चाहते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं अपने डेस्कटॉप पर ही इसको सेव कर रहा हूँ। फॉर्मेट हमारी जेपेग, पीएनजी या वेब पी हो सकती है, मैं अभी पीएनजी ले रहा हूँ और इसका मैं नाम दे रहा हूँ ताजमहल 360, आप कोई भी नाम दे सकते हो। और इसको अब मैं सेव कर रहा हूँ और इसके बाद मैं कह रहा हूँ डाउनलोड पैनोरामा। तो अब ये फाइल सेव हो गई है। अब हमें क्या करना है, हम वापस इस को स्पेस में जा रहे हैं और यहाँ पर हम ये बॉटम लेफ्ट में एनवायरनमेंट का बटन क्लिक कर रहे हैं और यहाँ पर हम कह रहे हैं एडिट द एनवायरनमेंट और यहाँ से हम जो हमने अभी पीएनजी इमेज सेव करी है हम उसको यहाँ पर ला रहे हैं। तो ये अब हमारी जो इमेज है ये अपलोड हो रही है और अब ये हमारे को यहाँ पर ये इमेज आ गई है और अगर मैं इसको यहाँ प्ले करता हूँ तो ये हमारे को फुल स्क्रीन इसका व्यू मिल रहा है। इसके बाद अगर हम ये इमेज अपने मोबाइल फ़ोन पर देखना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे को मोबाइल फ़ोन पर CoSpace ऐप इंस्टॉल करके वहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा। मोबाइल फ़ोन पर ये 360 डिग्री इमेज देखने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर CoSpaces ऐप इंस्टॉल करनी पड़ेगी। ये ऐप iOS और Android दोनों सिस्टम्स पे अवेलेबल है। ऐप लॉन्च करने के बाद आपको लॉगिन करना पड़ेगा। मैं ऑलरेडी लॉग्ड इन हूँ, तो यहाँ पर आप नीचे CoSpaces में जाएंगे तो जो अभी आपने CoSpace बनाया है वो आपको दिखाई देगा और अब मैं सिंपली उसको लॉन्च कर रहा हूँ और लॉन्च करने के बाद अब हमारे पास जो हमने CoSpace Taj Mahal का बनाया है वो दिख रहा है। यहाँ टॉप राइट में इसको प्ले करने से ये हमारे को फुल स्क्रीन यहाँ पे दिख रहा है और ये प्रॉपर 360 डिग्री है। और साथ ही अगर आप चाहें तो आप इसको, अगर आपके पास Google Cardboard है तो आप व्यू इन VR करके इसको Google Cardboard जैसे किसी डिवाइस पर देख सकते हो।
या आप अपने फ़ोन पर इसको टर्न ऑन जायरो करोगे तो जैसे जैसे आप अपना फ़ोन घुमाओगे आपको प्रॉपर ये 360 डिग्री इमर्सिव व्यू इस इमेज का दिखाई देगा। अगर आप इस को स्पेस को Oculus पे देखना चाहते हो तो Oculus में आप यहाँ ब्राउज़र पे जाके यहाँ पर ये यूआरएल खोलोगे E D U dot CoSpaces dot I O और फिर लॉगिन करोगे तो लॉगिन करने के बाद आपको अपना को स्पेस यहाँ नज़र आ जाएगा जो हमने अभी बनाया है। और इसको जब आप लोड करोगे तो अब आप इसको अपने Oculus में देख सकते हो। लोड होने के बाद मैं यहाँ टॉप राइट में इसको प्ले कर रहा हूँ तो अब ये प्रॉपर 360 डिग्री व्यू जो है नज़र आ रहा है। तो इस तरीके से को स्पेस ऐप और Google Maps में StreetView को यूज़ करते हुए आप किसी भी लोकेशन का 360 इमर्सिव VR व्यू बना सकते हो। आई होप आप ये प्रोजेक्ट बनाना ट्राई करोगे।